Milk peda बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कटोरी मिल्क पाउडर लिया है। फिर उसमें हाफ कटोरी मैंने पे दूध लिया है। दूध इतना ही लेना है कि इस जो मिल्क पाउडर है वो अच्छे से मिल जाए। हमें यहाँ पे घोल को ज़्यादा पतला नहीं करना है, बस इतना ही दूध की क्वांटिटी रखनी है कि जिससे ये अच्छे तरीके से घुल जाए। तो यहाँ पे ये हमारा मिल्क पाउडर और दूध रेडी हो जाएगा, इसको हम लोग साइड कर देंगे। फिर मैंने यहाँ पे गैस पे कढ़ाई को रखा है। Then उसमें एक टेबल स्पून मैंने घी डाला है। फिर उसके बाद हाफ कटोरी मैंने यहाँ पे कंडेंस मिल्क डाला है। कंडेंस मिल्क डालने के बाद आप इसे कंटिन्यू एक मिनट तक चलाते रहें और जो गैस का फ्लेम है इसे आप लो ही रखिएगा। गैस का फ्लेम मीडियम या हाई मत रखिएगा, नहीं तो क्या होगा, कंडेंस मिल्क वो चिपक जाएगा। तो यहाँ पे लो फ्लेम पे मैंने एक मिनट तक कंडेंस मिल्क को चला लिया। फिर उसके बाद जो हमने घोल तैयार किया था मिल्क पाउडर और दूध का, उसको इसमें डाल देंगे। ये सब प्रोसेस जितना भी मैंने यहाँ पे प्रोसेस किया है इस वीडियो में, सारे लो फ्लेम पे ही किए हैं। तो इसे भी अच्छे तरीके से मिला लेंगे। आप किसी भी चीज़, चम्मच, करछी किसी से भी मिलाइए, ये बस अच्छे तरीके से मिल जाना चाहिए। तो ये देखिए हमारे कितना गाढ़ा हो चुका है। बस इसी स्टेज तक रखना है। यहाँ पे मैं गैस को ऑफ कर दूँगी और स्पैचुला की मदद से सबको एक साथ कर लूँगी। आप यहाँ पे नॉन स्टिक पैन या कढ़ाई यूज़ कीजिएगा, ये अच्छे तरीके से इसमें से निकल जाएंगे, नहीं तो क्या होगा, लोहे की कढ़ाई या स्टील की कढ़ाई में ये चिपक जाएंगे। तो वहाँ पे जो मैंने डो तैयार किया था उसको एक प्लेट में मैंने निकाल लिया है और मैंने अपने हाथों में अच्छे तरीके से घी लगा लिया है। दोनों हाथों में आप घी या रिफाइंड ऑयल ज़रूर लगाइएगा, वरना क्या होगा कि ये चिपक जाएंगे। और इस तरीके से मैंने गोल बना के फिर पेड़े का शेप दे दिया है। तो ये हमारा यहाँ पे peda रेडी हो चुका है। अब मैं इसमें ड्राई फ्रूट डाल दूँगी। ड्राई फ्रूट्स आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कोई भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे बादाम और पिस्ता का इस्तेमाल किया है। इसी तरीके से मैं सारे मिल्क पेड़े को रेडी कर लूँगी। तो कितनी झटपट बनकर रेडी हो गई ना ये स्वीट डिश, और बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और तुरंत बन भी जाती है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बगल में बेल आइकन ज़रूर प्रेस।